नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का shikshapravah में। दोस्तों, मैं करुणा आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ एक खबर उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो देने वाले हैं CUET का एग्ज़ाम, यानी कि जिन बच्चों ने CUET exam के लिए अप्लाई किया है 2022 में, तो उनके लिए ये एक न्यूज़ है। CUET 2022 में NTA ने एक नया नोटिस जारी कर दिया है और उसने अपने कुछ नियमों में बदलाव किए हैं। क्या नियमों में बदलाव उनके हैं, देख लेते हैं बेटा। लेकिन उससे पहले अगर आप shikshapravah पर नए हैं और आपने अभी तक भी shikshapravah को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा सबसे पहले आप shikshapravah को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की बाकी अपडेट्स को देखने के लिए। तो बेटा CUET 2022 में NTA ने कुछ अन्य संशोधन के साथ मार्किंग स्कीम में बदलाव किए हैं। यानी कि बेटा जो आप एग्ज़ाम देंगे CUET का और उसमें जो मार्किंग स्कीम CUET ने पहले डिसाइड की थी उसमें कुछ Changes किए हैं। संशोधित CUET 2022 बुलेटिन अधिकारी CUET वेबसाइट यानी कि C U E T dot samarth dot ac dot in पर इस नोटिस को जारी किया गया है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि NTA ने CUET 2022 इंफॉर्मेशन बुलेटिन में बदलाव की जानकारी देते हुए एक ज़रूरी नोटिस जारी किया है। नोटिस के अनुसार NTA ने कुछ अन्य संशोधनों के साथ CUET 2022 के लिए मार्किंग स्कीम में बदलाव किए हैं। संशोधित CUET 2022 बुलेटिन आधिकारिक CUET वेबसाइट, जो इसकी मेन वेबसाइट है, उस पर इसको जारी किया गया है। पहले CUET के नोटिस में कहा गया था कि यदि कोई प्रश्न CUET 2022 से हटा दिया जाता है तो परीक्षा में शामिल हुए उम्मीदवारों को इसकी भरपाई के लिए 5 अंक दिए जाएंगे। यानी कि कोई क्वेश्चन का आंसर या गलत है या फिर सिलेबस से हट के कोई क्वेश्चन आपसे पूछा गया है तो ऐसे क्वेश्चन को अगर हटाया जाएगा तो उसके 5 अंक विद्यार्थी को दिए जाएंगे। लेकिन CUET 2022 मार्किंग स्कीम के लिए जारी किए गए संशोधनों के अनुसार अब यदि कोई प्रश्न गलत पाया जाता है या कोई भी प्रश्न किसी भी कारण से परीक्षा से हटाया जाता है तो ड्रॉप किए गए प्रश्न का अटेम्प्ट करने वाले उम्मीदवारों को ही वो 5 अंक दिए जाएंगे। ठीक है बेटा, यानी कि जिस क्वेश्चन के लिए, यानी क्वेश्चन हटाने के लिए जिस क्वेश्चन को हटाया गया है तो उस क्वेश्चन के वो 5 मार्क्स सिर्फ उसी विद्यार्थी को दिए जाएंगे जिस विद्यार्थी ने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है। CUET 2022 इंफॉर्मेशन बुलेटिन के NTA स्कोर सेक्शन में भी कुछ बदलाव किए गए हैं। पैरा 11.1 के खंड ए में कहा गया है कि सभी परीक्षा विषयों के बहुविकल्पीय प्रश्नों का मूल्यांकन फाइनल आंसर की और उम्मीदवारों द्वारा प्राप्त स्कोर का उपयोग करके किया जाएगा।
इसी के आधार पर CUET के रिजल्ट की गणना भी की जाएगी। इस क्लॉज को भी NTA ने अब हटा दिया है अपने नए सर्कुलर में। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वो व्यावसायिक मतलब आधिकारिक वेबसाइट पर जा कर के संशोधित इंफॉर्मेशन बुलेटिन चेक कर लें। आपको बता दिया जाता है कि CUET 2022 का जो रजिस्ट्रेशन है, जिसके लिए आप लोग आवेदन कर रहे हैं, उसकी लास्ट डेट 6 मई को शाम को 5 बजे तक है। तो अभी भी वो विद्यार्थी जो रेगुलर एडमिशन लेना चाहते हैं, उन्हें CUET की ज़रूरत होगी, तो वो 6 मई से पहले पहले अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर दें CUET के लिए। यह आवेदन प्रक्रिया अभी भी जारी है। इसके रिगार्डिंग अगर बेटा आपको कुछ भी CUET के रिगार्डिंग बच्चे अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, या CUET के रिगार्डिंग मेरी जो दूसरी वीडियोस हैं उनको देख सकते हैं, जिनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। इसी के साथ बच्चे मैं फिर से एक बार कहूँगी, अगर आपने अभी तक भी shikshapravah को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले shikshapravah को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना।